Hello and welcome to telly express. दोस्तों, सीरियल अनुपमा में अब आएगा बहुत बड़ा twist होगा आद्या और अनुपमा का आमना सामना। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या आद्या अनुपमा को पहचान लेगी और क्या अनुपमा अब होगी आद्या की नफरत की शिकार? चलिए बताते हैं आपको upcoming twist के बारे में हमारी इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप जरूर कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल अनुपमा में अब यहाँ पर अनुपमा के कैफे में अनुज, श्रुति, आद्या तीनों ही पहुंच चुके हैं और आप सभी ने देखा किस तरीके से आद्या अपने कैमरे में सेल्फी लेते हुए कैप्चर कर लेगी अनुपमा को। आद्या को फोटोग्राफी का शौक है और ऐसे में जैसे ही आद्या यानी कि जो छोटी अनु है वो अनुपमा को देखेगी तो यहाँ पर अनुपमा को वो देखती रह जाएगी, क्योंकि वो तो अनुपमा से नफरत करती है, उसको अनुपमा बिल्कुल भी नहीं पसंद। पर कहानी में यही आएगा सबसे बड़ा twist. वेल, जिस अनुपमा से वो नफरत करती है वो उसका चेहरा अब याद नहीं रखती। जी हाँ, उसकी यादों से मिट चुकी है अनुपमा की शक्ल और ऐसे में आद्या अनुपमा को नहीं पहचानेगी। और यहाँ पर आद्या के पास जब अनुपमा आएगी और उससे कहेगी कि बेटा बाहर ठंड है, तुम भी अंदर आ जाओ कैफे में, तो यहाँ पर आद्या को बहुत अच्छा लगेगा, उसको बहुत पैम्पर्ड फील होगा, उसको प्यार की महक अनुपमा से महसूस होगी। और ऐसे में वो अनुपमा से कहेगी, क्या मैं आपके साथ एक सेल्फी ले लूं? और उसके बाद वो एक सेल्फी लेगी। लेकिन फिर उसको धीरे धीरे ये एहसास होगा कि मैंने इसको कहीं देखा है और वो अनुपमा को दिखाएगी अनुज की और श्रुति की फोटो और कहेगी, ये मेरे पेरेंट्स हैं और ये आपके कैफे के अंदर ही हैं। वेल, यहीं पर कहानी में अब बहुत बड़ा twist आएगा, क्योंकि जब आद्या ये तस्वीर दिखाएगी अनुपमा को तो अनुपमा को एहसास हो जाएगा कि अनुज अपनी जिंदगी में आगे बढ़ चुका है। लेकिन अनुपमा को ये नहीं पता होगा कि किन मजबूरियों में अनुज ने ये फैसला लिया है। कितने एक्साइटेड हैं आप देखने के लिए, हमें कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।